तो बात करते हैं SAM की SEVERE ACUTE MALNUTRITION की एक टाइप है ये प्रोटीन एनर्जी MALNUTRITION का। तो SEVERE ACUTE MALNUTRITION के ऊपर अलग से क्वेश्चन आता है यार पाँच नंबर में, इसके नोट्स की बात करेंगे। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया पूछा जाता है और मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। सबसे ज़्यादा बात क्वेश्चन जो आते हैं न्यूट्रिशन के वो SAM से आता है, ठीक है। तो डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया क्या है भाई SAM का? पहले तो यहाँ पे हम वेट देखा जाता है, वेट या फिर हाइट अगर less than minus three standard deviation है, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं विजिबल वास्टिंग बोलते हैं भाई। तो इस केसेस में यहाँ पे SAM बोलेंगे, या फिर मिड अपर आर्म सरकमफ्रेंस जो है if it is less than 11.5 centimetre है ना, तो सिक्स टू सिक्सटी मंथ के एज ग्रुप में अगर 11.5 सेंटीमीटर से अगर छोटा है तो क्या बोलेंगे, SAM बोलेंगे। एंड अगर हमको बायलेटरल पीटिंग एडिमा देखने को मिल रहा है, बायलेटरल पीटिंग एडिमा अगर हमको देखने को मिल रहा है तो उस केसेस हम क्या बोलेंगे, SAM बोलेंगे, SEVERE ACUTE MALNUTRITION बोलेंगे। मैनेजमेंट की बात करें तो SAM का मैनेजमेंट दो तरीके से मैनेज करते हैं भाई, एक तो कॉम्प्लिकेटेड SAM को कैसे मैनेज करेंगे एंड एक अनकॉम्प्लिकेटेड SAM को कैसे मैनेज करेंगे, ठीक है। तो अगर कॉम्प्ली अनकॉम्प्लिकेटेड SAM है, that is uncomplicated SEVERE ACUTE MALNUTRITION है विदाउट कॉम्प्लिकेशन, तो अनकॉम्प्लिकेटेड SAM को कैसे मैनेज करेंगे यार, ठीक है, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो अनकॉम्प्लिकेटेड SAM में यहाँ पे हम होम बेस्ड मैनेजमेंट करते हैं, ठीक है, होम बेस्ड मैनेजमेंट करते हैं। होम बेस्ड मैनेजमेंट में हम न्यूट्रिशन थेरेपी देते हैं। न्यूट्रिशन थेरेपी में यहाँ पे हम क्या देते हैं भाई, रेडी टू ईट फूड देते हैं बच्चे को, रेडी टू ईट फूड देते हैं, इसको बोलते हैं ready to eat therapeutic food, ready to eat therapeutic food. यहाँ पे हम 175 किलो कैलोरी पर केजी पर डे देते हैं, यानी कितना देते हैं भाई, six to eight times a day, ठीक है। तो पहले हमने बात की अनकॉम्प्लिकेटेड SAM के बारे में, न्यूट्रिशन थेरेपी देंगे six to eight times a day, जिसमें हमारे पास, अ, 175 kilo kilo, kilo calorie पर केजी पर डे देते हैं इसको। उसके साथ न्यूट्रिशन थेरेपी के साथ यहाँ पे हम अदर चीज़ में अनकॉम्प्लिकेटेड SAM में यहाँ पे हम एमोक्सिसिलिन एंटीबायोटिक देंगे यार, ठीक है। कितना कैसा एंटीबायोटिक देते हैं, ओरल एंटीबायोटिक देते हैं पाँच दिन के लिए, है ना। इसके साथ हमारे पास विटामिन ए का मेगाडोज देते हैं यहाँ पे, विटामिन ए क्या देंगे, मेगाडोज। एल्बेंडाजोल देते हैं भाई, एल्बेंडाजोल कितना देंगे, 400 मिलीग्राम का सिंगल डोज। इसके साथ यहाँ पे हम अनकॉम्प्लिकेटेड SAM में सेंसरी स्टिमुलेशंस देते हैं, सेंसरी स्टिमुलेशंस में यहाँ पे हम प्ले थेरेपी देंगे यार। प्ले थेरेपी बच्चे खेल रहा है कि नहीं खेल रहा है मतलब खेलने में ज़्यादा पार्टिसिपेट करने के लिए बोलेंगे उसको, फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा पार्टिसिपेट करने के लिए बोलेंगे बच्चे को, ठीक है। तो ये हमने बात की about what the management of uncomplicated SAM, ठीक है, होम बेस्ड मैनेजमेंट होता है। बट जो कॉम्प्लिकेटेड सैम है, है ना, complicated SEVERE ACUTE MALNUTRITION जो है उसका मैनेजमेंट कैसे होगा भाई? कॉम्प्लिकेटेड सैम, कॉम्प्लिकेटेड सैम का मैनेजमेंट कैसे होगा? यहाँ पे दो फेजेस में इसका मैनेजमेंट करते हैं, दो फेजेस में। एक फेज होता है स्टेबलाइजेशन फेज, एक होता है रिहेबिलिटेशन फेज। छः हफ्तों के लिए मैनेजमेंट होता है एंड दस स्टेप्स में मैनेजमेंट होता है। ये दो फेजेस कौन-कौन से होते हैं अगर हम बात करें, ठीक है, ये दो फेजेस कौन-कौन से होते हैं यार, तो एक होता है स्टेबलाइजेशन फेज, है ना, ये कॉम्प्लिकेटेड सैम की मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड सैम के मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, तो एक हो जाएगा स्टेबलाइजेशन फेज एंड एक होता है रिहेबिलिटेशन फेज। तो जो पहला स्टेप है छः हफ्तों के लिए चलता है यार ये कॉम्प्लिकेटेड सैम का मैनेजमेंट, ठीक है। तो दस स्टेप में होते हैं, दो फेजेस में हमने बात कर ली। दस स्टेप कौन से हैं? पहला स्टेप क्या है, हाइपोग्लाइसीमिया को ट्रीट करते हैं। जो ब्लड में ग्लूकोज का लेवल कम हो गया, कितना से कम भाई, 54 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से अगर ग्लूकोज का लेवल ब्लड में कम हो गया है तो उस केसेस को ट्रीट करते हैं। कैसे? अगर बच्चा जो है वो एसिम्टोमेटिक है तो उसको कैसे ट्रीट करेंगे, उसको 50 एम एल क्या देंगे भाई, 50 M L ten percent dextrose देते हैं। 50 M L ten percent dextrose देंगे, कैसे देंगे भाई, आईवी देंगे या फिर नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब से देंगे। लेकिन अगर बच्चा क्या है सिम्टोमेटिक है, उसके अंदर सिम्टम्स आ रहे हैं, तो उसको पाँच एम एल पर के जी देते हैं। कितना, टेन परसेंट डेक्सट्रोज। कैसे देंगे इसको, आईवी देंगे, ठीक है। तो हमने बात कर ली हाइपोग्लाइसीमिया के ट्रीटमेंट की। इसके बाद हम बात करते हैं अबाउट हाइपोथर्मिया के ट्रीटमेंट की। हाइपोथर्मिया का क्या मतलब है भाई, बच्चा जो है उसका अगर बॉडी का temperature less than 35 degree Celsius हो गया, कहाँ का, एक्सिलरी टेम्परेचर, ठीक है, एक्सिलरी टेम्परेचर अगर लेस देन 35 डिग्री सेल्सियस हो गया तो उसको बोलते हैं हाइपोथर्मिया। और उसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, बच्चे को वार्मर में रख देंगे और उसको कपड़े पहनाएँगे अच्छे से, ठीक है, बॉडी को पूरा अच्छे से कवर करेंगे, एडुकेट क्लॉथिंग देंगे बच्चे को। तो ये हमने बात की अबाउट दी हाइपोथर्मिया का ट्रीटमेंट। अगर हम बात करें डिहाइड्रेशन का ट्रीटमेंट, इंपॉर्टेंट है यार डिहाइड्रेशन का treatment in complicated SAM. Dehydration का ट्रीटमेंट जो है, अगर 24 घंटे से ज़्यादा उससे अगर उसको डिहाइड्रेशन है तो उसको हम क्या करते हैं, फर्स्ट टू आवर्स में, है ना, पाँच एम एल पर के जी ओ आर एस देते हैं, ठीक है, पाँच के जी, पाँच एम एल पर के जी ओ आर एस देते हैं, ठीक है, पाँच के जी, पाँच के जी पर एम एल पर के जी, सॉरी, पाँच एम एल पर के जी ओ आर एस देंगे, है ना।
पर मिनट देते हैं और इसको तीस मिनट तक देना है भाई, ठीक है, फ़र्स्ट टू आवर्स में। उसके बाद नेक्स्ट तो डिहाइड्रेशन का मैनेजमेंट 12 घंटे चलता है यार। डिहाइड्रेशन का मैनेजमेंट कितने घंटे चलता है? 12 घंटे चलता है। तो उसमें से पहले के दो घंटे क्या करना है? पाँच एम एल पर के जी। सपोज़ करो दस किलो का बच्चा है, ठीक है, दस किलो का बच्चा है तो क्या करेंगे? दस इंटू पाँच पचास एम एल क्या देंगे? ओ आर एस देंगे, है ना, हर मिनट, है ना, पचास एम एल हर मिनट देंगे तीस मिनट तक। उसके बाद नेक्स्ट टेन आवर्स में क्या करेंगे? नेक्स्ट टेन आवर्स में हम पचास एम एल देंगे पर के जी। दस किलो का बच्चा है मतलब दस इंटू दस सौ एम एल बच्चे को देंगे, सौ एम एल ओ आर एस देंगे, है ना। Alternating with what O R S देंगे, साथ साथ उसको हम फार्मूला सेवेंटी फाइव फ़ीड भी देंगे। Alternating with formula seventy five feed, ठीक है। तो ये हमने बात की about the treatment of dehydration. अगर बच्चे को इन्फेक्शन हो गया यार, कॉम्प्लिकेटेड SAM क्यों बोलेंगे भाई? कॉम्प्लिकेटेड इसीलिए बोल रहे हैं कि उसका ग्लूकोज का लेवल कम हो जा रहा है, उसके अंदर टेम्परेचर कम हो जा रहा है, उसको डिहाइड्रेशन हो जा रहा है, उसको इन्फेक्शन हो जा रहा है, उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस हो जा रहे हैं, है ना, माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी हो जा रही है, ठीक है, खाना नहीं खा रहा है, है ना, तो इसके वजह से उसको हम क्या बोल रहे हैं? कॉम्प्लिकेटेड SAM बोल रहे हैं। इसलिए दस स्टेप है यार कॉम्प्लिकेटेड SAM को ट्रीट करने के। तो अगर इन्फेक्शन हो गया बच्चे को, तो इन्फेक्शन हो गया तो उसको एमोक्सिसिलिन देंगे, एमोक्सिसिलिन प्लस जेंटामाइसिन, एमोक्सिसिलिन नहीं एम्पीसिलिन देंगे, ठीक है, एम्पीसिलिन देंगे प्लस जेंटामाइसिन। इसके बाद इलेक्ट्रोलाइट, अगर बच्चे को इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो गया है तो पोटेशियम देंगे प्लस मैग्नीशियम देंगे, पोटेशियम एंड मैग्नीशियम सप्लीमेंट्स देंगे। कब तक देंगे यार? दो हफ़्ते तक देंगे। माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी की बात करें, माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी मतलब हम क्या बात करेंगे भाई? विटामिन्स की बात करेंगे। विटामिन्स को कितना देंगे भाई? रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस से डबल देंगे, ठीक है। लाइक फॉर एग्जांपल अगर विटामिन ए की बात करें तो विटामिन ए को हम कब देंगे? डे वन में देंगे, डे टू में देंगे एंड डे फोर्टीन में देंगे, ठीक है। विटामिन ए के जो ड्रॉप्स आते हैं उसकी बात कर रहे हैं। फोलिक एसिड की बात करें तो बच्चे को कितना फोलिक एसिड देंगे भाई? वन ग्राम पर के जी, है ना, पर डे। कितने दिन के लिए देंगे? Five milligram on day one, ठीक है, मतलब पर डोज है ये, ठीक है, पर डे नहीं है, पर डोज है, ठीक है। उसके बाद जिंक की बात करें तो जिंक हम कितना देंगे? Two milligram per K G per day. Copper जो है वो zero point three milligram per K G per day नहीं है, पर डोज है, ठीक है। कॉपर के बाद आयरन की बात करें तो आयरन में हम क्या करते हैं? रिहेबिलिटेशन फ़ेज़ में देते हैं आयरन को।
ये हो गया हमने पास छः छः स्टेप्स की बात की माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी कैसे ठीक करेंगे। उसके बाद अगर हम बात करें इनिशिएटिंग फ़ीड, ठीक है, फीडिंग अगर ठीक से बच्चा ठीक से इनिशिएट नहीं कर पा रहा है, फीड खाना नहीं खा पा रहा है, है ना, बच्चा दूध नहीं पी पा रहा है, तो उसको हम इनिशिएट करेंगे फीड। उसको बोलेंगे कि खाना कैसा खाए, अगर छः महीने से बड़ा हो गया तो स्मॉल फ्रीक्वेंट फीड, ठीक है ना, छोटा छोटा खाना खाए, बार बार खाना खाए, ठीक है। एंड ब्रेस्ट फीडिंग अगर कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना भाई, ब्रेस्ट फीडिंग कंटिन्यू करेंगे, ऐसा नहीं कि ब्रेस्ट फीडिंग नहीं कराना है, खाना खिलाना है बस, ऐसा नहीं, ब्रेस्ट फीडिंग कंटिन्यू करते करते उसके साथ साथ स्मॉल फ्रीक्वेंट फीड देना है। एंड जो स्मॉल फ्रीक्वेंट फीड है उसको स्टार्ट करेंगे with formula 75 diet, and ये हर दो घंटे में देंगे इसको एवरी सेकेंड आर्ली। ये हो गया हमने बात की बोलो इनिशिएटिंग फीडिंग यार। आठवां स्टेप क्या है यहाँ पे, catch up growth. Catch up growth में हम क्या करते हैं, एफ हंड्रेड डाइट देते हैं। एफ हंड्रेड डाइट में बात करें तो hundred kilo calorie plus two point nine gram protein देते हैं भाई हर हंड्रेड एम एल में, ठीक है। नाइन्थ हमने बात की about sensory stimulation. Sensory stimulation में क्या करेंगे, बच्चे को बोलेंगे कि भाई वो प्ले थेरेपी देंगे उसको, ठीक है, वो खेले आपस में बच्चों के साथ खेले, दूसरों के साथ खुद खेले, ठीक है। तो प्ले थेरेपी बहुत ज़रूरी है यहाँ पे, play therapy for up to thirty minutes हर दिन खेलना ज़रूरी है बच्चे को, ठीक है, तभी जाके SAM ठीक होगा। दसवां जो है, जब बच्चे को डिस्चार्ज करेंगे हम हॉस्पिटल से, जब डिस्चार्ज करेंगे तो उसका क्राइटेरिया क्या है, कब डिस्चार्ज करेंगे, उसका क्राइटेरियाज हैं कुछ। तो क्राइटेरिया क्या है, पहले तो जो बच्चे का वेट है ना, या फिर जो हाइट है वो मोर देन नाइन्टी परसेंटाइल होना चाहिए, कोई इडीमा नहीं होना चाहिए, because SAM के क्राइटेरियाज में ये आ रहे हैं। एंड वो एटलीस्ट खाना खा रहा हो 150 से 130 kilo calorie per KG per day, ठीक है। तो डोज जो मैं बोल रहा था वो डे है यार, ठीक है, not dose. Eating at least 120 to 130 kilo calorie per KG per day. Consistent weight gain होना चाहिए बच्चे का, तब जाके हम उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं। लेकिन अगर वेट गेन नहीं हो रहा है तो उसको डिस्चार्ज नहीं कर सकते भाई, अभी अभी बहुत गेन करना बाकी है, ठीक है। तो बच्चे का क्या होना चाहिए, कंसिस्टेंट वेट गेन होना चाहिए at least five gram per KG per day for कितना, फॉर थ्री कंसेक्यूटिव डेज।
on oral feeds. पांचवा है, हम क्या करेंगे, उसको इम्यूनाइज करके देंगे। जब तक जैसे अगर उसको छः महीने हो गया तो छः महीने तक जो वैक्सीन लगना चाहिए वो वैक्सीन लगा के भेजेंगे। So immunization up to date, immunization up to date या फिर दस महीने का है तो दस महीने तक जो वैक्सीन लगने चाहिए सारे लगा के देंगे। तो ये हमने बात की अबाउट डिस्चार्ज क्राइटेरियाज यार, है ना, हमने दस स्टेप की बात की कैसे हमने कॉम्प्लिकेटेड SAM को मैनेज करना है, ठीक है। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया पूछा जाता है, मैनेजमेंट पूछा जाता है कॉम्प्लिकेटेड अनकॉम्प्लिकेटेड SAM का, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है pediatrics के अंदर।